Hello everyone, welcome to NEET UG in 10 brought to you by Unacademy जो कि इंडिया का लाजेस्ट ओनलाइन लेर्निंग प्लाटफर्म है यहां आपको मिलती है daily life classes, life test and quizzes, structured courses अगर आप हमारा subscription लेते हैं, हमसे जुड़ते हैं तो आपको मिलता है unlimited access, हमारे जितने भी materials हैं और जितने भी video lectures हैं उनकी तो हमसे जुड़ने के लिए आप Unacademy learning app डाउनलोड करें Google Play Store पे जाके या App Store पे जाके और उसके बाद आपको लेना होगा हमारा paid subscription तो paid subscription के Neat UG के लिए कई options available है 136.24 लेकिन एक साल या दो साल सबसे आदा popular होता है क्योंकि Neat UG का syllabus काफी वास्त होता है and time लगता है उसकी preparation में तो on top of that आप मेरा code love10 ये use करते हैं तो आपको मिलता है 10% का or of जो भी हमारी base price थी मेरा नाम लवकिशोर श्रिवास्तवा है मैं समय मेगिल University Canada में as a researcher काम कर रहा हूँ आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं मुझसे questions पूछना चाहते हैं discussion करना चाहते हैं तो मैंने अपना telegram link यहां दे दिया है अच्छा तो अब बात करते हैं हमने last पिछले lectures में human physiology शुरू की थी हमने circulatory system पढ़ लिया हमने excretory system पढ़ लिया हमने digestive system पढ़ लिया अब next हम बढ़ेंगे skeletal system पे ठीक है तो skeletal system basically आप देखें तो उसके क्या क्या काम हो सकते हैं हमारी body का जो एक framework है पूरा वो develop करता है और उससे जदा important होता है कि movement में help करता है हमको एक जगा से दूसरी जगा जाना है अब आप imagine कीजे कि आपके अंदर bones ही नहीं है हड़ी नहीं है तो आप जा पाएंगे नहीं जा पाएंगे तो movement जो है वो बहुत essential चीज है एक human beings के लिए किसी के लिए भी तो आज lecture इसी के बारे में करते हैं कि movement कितने तरीके के movement क्योंकि organisms तो बहुत होता है अब आप जाके अगर एक amoeba का example ले लिए amoeba के पैर तो होता नहीं amoeba को एक जगा से दूसरी जगा जाना है या movement सिर्फ एक जगा से दूसरी जगा जाने को ही movement बोलते हैं या और कोई definition भी होती है आज इनी सब पे discussion कर लेते हैं तो अब बात करते हैं कि कितने type के movement हो सकते हैं अब सबसे पहले define अगर आप करेंगे कि movement है क्या जो मैंने आपको बताया कि wide range of plant है ठीक अब plant है plant physically एक जगा से दूसरी का जगा जगा तो जाता नहीं ऐसा तो है नहीं कि आज आपने एक बर्गत का पेड़ यहां देखा तो खल आपको आपको आपके घर पे मिलेगा ठीक तो अब आप समझ रहे हैं कि movement का सिर्फ एक specific मतलब चलना ही नहीं हुआ तो और क्या क्या चीज़े आ सकती है अब जैसे मैंने अमीबा का example बदाया था तो अमीबा में एक चीज़ होती है streaming streaming of protoplasm protoplasm क्या cytoplasm बोल दीचे आप तो अब आप stream देखते हैं यह जो protoplasm है यह खुद भी move करता रहता है जैसे stream जैसे नदी बहती है ना तो वैसे कि continuously motion होता रहता है ऐसे finger-like structure समझ लिए जनको hair-like होता है लेकिन अगर जैसे उंगली मेरी move कर रही है ऐसे ही इसलिए फ्लाजिला move करते रहते हैं ठीक है जरूरी नहीं कि उससे जो भी organism में वह move कर जाए हाँ move करने में assist करते हैं लेकिन compulsory नहीं है कि उनको वह आके बढ़ाई देगा है ना लेकिन तब भी यह एक तरीके का movement तो हुआ ही हुआ अब बात आती है लोको मोशन ठीक है अब आप देखेंगे कि लोको मोशन की जब हम बात कर रहा है तो लोको मोशन वो टाइप का movement हुआ specific जिसमें हम एक जगा से दूसरी जगा जाने की बात कर रहे हैं है ना अब जिसे locomotion locomotory vehicles आपने सुना होगा locomotory vehicles गाड़ी हो गई बाइक हो गई cycle हो गई यह सब क्या करती हैं आपको एक जगा से दूसरी जगा ही तो ले जाती है ना तो वो type का movement जिसको locomotion हम बोलते हैं उसका क्या मतलब हुआ है एक जगा से दूसरी जगा जो जा सके plants में यह capability नहीं होती तो प्लांट में और तरीके के movement होते हैं आपने देखा है जो है पानी पानी जो है पूरे इसमें लीव्स तक पहुंच जाती है है ना हमारे अंदर heart है heart blood को है वो पूरे एक जगा से दूसरी जगा करता रहता है तो वो तो खेर एक अलग चीज हो गए तो अब locomotion as such आप देखेंगे कि हमको जाना है movie देखना है तो हम अपने घर से movie theater जा सकते हैं तो यह locomotion हुआ यहां पर change of place location की बात हो रही है चेंज of location तो वो locomotion होगा अब बाताती है कि locomotion के लिए locomotion के लिए जो structure है वो क्या सिर्फ वही काम कर सकते हैं जी नहीं सिर्फ चलने में ही काम करेंगे उनका क्या और कोई काम है जो है're role वो हो सकते हैं क्या हो सकते हैं कि aceptation paramecium close एक और तरीके का बि isn't it ऐसको सज्बड़ा होता है वह इसको खाने में भी मदद करता हा चलने में तो मदद करेंगा ही करेंगा इसमें तो कोई डाउट फेरेंक्स usable फेसे फेरेंग्स एन आपको बताय था when जो common था है ना common था ना मुँ और डाजसे सिस्टम और जो आपका नेजल सिस्टम है उसके बीच में common था ना तो अभी समझ लीजे हैट से related चीज है तो cytopharynx paramecium में एक चीज होती है है याना कि खाना वहीं से खाएगा हम अपने से यमूं से खाना खाते है ना तो वहीं चीज हो गई कि सीलिया help करता है paramecium को खाना खाने में भी ठीक cytopharynx अभी हमारा topic नहीं है तो उस पर बहुत focus नहीं करते तो main चीज यह है कि जो locomotory organs हैं और भी काम कर सकती हैं अब hydra की अगर कर ली जया तो hydra में tentacles होते हैं होते हैं ना tentacles आपने पढ़ा होगा जब आपने plant kingdom पढ़ा होगा तो hydra में tentacles सिर्फ चलने में मदद करता है नहीं tentacles जो उसका खाना है उसका प्रे है उसको पकड़ने में भी help करता है तो आपने देखा कि हाँ वो लेकिन उनके लावा उनके और function भी है तो यह ध्यान रखिएगा बहुत कोई कहा जाए कि एकदम important चीज है ऐसा नहीं है पर हां समझने के लिए याद रखने के लिए हर चीज याद रखनी है एक्जाम में कुछ भी आ सकता है अब बात करते हैं कि हम और देखें कि हमारी जो बाडी है उसमें किस तरीके के मूवमेंट कहां कहां मिल सकते हैं कई ज्यगा होती है एक moment तो है जो हम इधर अदर जा रहे हैं हम हात हिला रहे हैं किसी को हाय कर रहा है कर रहे हैं घक मूवमेंट यह हो गया लेकिन कुछ movement body के अंदर भी होता है जैसे मैंने अब इ शरीर में एक bacteria पहुँच गया, ठीक है, तो bacteria जहाँ पहुचा है, आपके cut लग गई, चोट लग गई, वहाँ से bacteria अंदर घुच जाएगा, ठीक है, तो जो site जहाँ पे cut लगा है, वहाँ पे क्या होती है, जो हमारे body की defense cells होती है, कौन सी होती है हमारी body की defense cells, macrophages और leucocytes, तो ये जो है, blood से घुम टहल के उस area में पहुच जाएंगी, है न, तो आपने देखा, टेकने के लिए cells के हाथ पेर तो होते नहीं, तो वो कौन सा movement show करेंगी, अमिबॉइड moment show करते हुए, वहाँ पहुच जाएंगी, अच्छा अमिबॉइड moment जब हम बोलते हैं, तो क्या मतलब हुआ हमारा, अभी जो आपको बताया था, streaming of protoplasm, क्या होती है, कि protoplasm, जब cell decide करती है, कि हमको आगे बढ़ना है, तो ये protoplasm अपने आपको आगे की तरफ propel करता है, आगे की तरफ बहना शुरू कर देता है, समझ लिजे, stream का मतलब तो वही हुआ, और उसके साथ साथ, उसकी जो cell membrane है, वो भी उसी direction में बढ़ेंगी, तो क्या हो गया, इसी चीज़ को, जो extension हो रहा है, इसको pseudopodia बोलते हैं, ठीक है, तो याद रखिएगा, amoeba का में यह बहुत अच्छा example होता है, इसी लिए इसको amoeboid movement बोलना है, लेकिन यह जो cells हैं, वो यह type के movement जहां-जहां शो करेंगी, उसको amoeboid बोलेंगे, तो याद रखिएगा, amoeboid movement क्या होता है, हमारी body में होता है, क्या answer है, yes, क्योंकि हम जितने भी movement यहां पढ़ेंगे, हमारी body में होते हैं, फिर ciliary movement, ciliary movement आपको सबको पताईए, विलाई बताए था आपको, ठीक है, बहुत सारी tubular organs जिसमें विलाई-like structure होते हैं, cilia बोल सकते हैं उनको, जो हमेशा continuously move करते रहते हैं, move करने के उनके बहुत से काम हो सकते हैं, जैसे हमारे trachea में, trachea में cilia move करते रहते हैं, तो हमने सांस ली dust particles, कुड़ा कचुड़ा कुछ भी air के साथ आ गया, तो इसको वह filter भी कर देगा वहाँ, ठीक है, अब female reproductive system में आप देखें, वहाँ पर भी ciliary movement होता है, ova के movement के लिए, तो आपने देखा, वहाँ भी movement आ रहा है, और फिर आ जाता है muscle का movement, मुह है, डांत है, हाई कर रहे हैं, हम बाय कर रहे हैं, हम चल रहे हैं, इस टाइप के movement में muscles involved होती हैं, है न, इसलिए इसको हम muscular movement में गिनेंगे, तो और last point है कि locomotion जो है, muscular, skeletal, neural activity के बीच का coordination होना चाहिए, जो हम आगे discuss करेंगे details में, यह chapter is skeletal system का है, तो I hope कि एक basic idea आपको लग गया हो कि movement कितने तरीके के हो सकते हैं, क्योंकि skeletal system समझने से पहले हमको यह जानना जरूरी था, तो हमारा channel like कीजे, subscribe कीजे, Unacademy से मेरा quote left and use करके, and thank you, thank you so much.